सेल डोक्टर चैनल में आप सभी का स्वागत है觉ips वीडो में हम बात करेंगächen एक आसान भासे में जिसको हम पोलते हैं फिपडों में पानी भरना जिसको हम छाती में पानी भरना या फिर लंक्स में पानी भरना जिस से जानते हैं medical term में इसको plural effusion कहते हैं तो ये बिमारी किस कारण की वज़े से हुई है ये आज हम इस वीडियो में जानेंगे और इसके साथ हम ये भी जानेंगे कि हमारे lungs में आखिर पानी भरता कहां पर है तो इससे पहले मैं आप सभी से request करने चाहता हूँ कि अगर आप हमारे studio channel पर नए है तो हमारे studio channel को जरू subscribe करें ताकि हमारी हर एक वीडियो आप तक प्रह सकें तो first हम जानते हैं कि हमारे lungs में पानी आके भरता कहां पर है अगर आप ये जान लेंगे तो आपको और जाद अच्छे से समझ में आएगा कि किस कारण के वज़े से मेरे चाते में पानी भरा था तो देखे जो मैं आपको अभी photo देखा रहा हूँ इस photo में आप जो plural effusion जहां लिखा हूँ है ये एक arrow से लिखा हूँ है plural effusion ये जो आपको yellow color का दिख रहा है जो पीले color का दिख रहा है अब वो जो आपको पीले color का दिख रहा है ये ही वो space है और इसी space में lung से सुकुड़ता है और फैलता है इसी space में पानी भरता है हमारे ठीक है आपको पता लग गया हमारे कौन से हिस्से में पानी भर रहा है अब आपको और ज़्याद अच्छे से समझ में आएगा जो मैं आपको कारण बताऊंगा, वो कारण क्या-क्या है, तो आईए एक ही करके हम उनका कारणों के बारे में जानते हैं, फर्स्ट है टूबर क्लोसिस, जिसको हम टी-बी के नाम से भी जानते हैं, टूबर क्लोसिस मे हमारे च्छाती में पीले कलर का जो फ्लूड है, वो भरता है, अगर आपके च्छाती में से पीले कलर का फ्लूड निकलता है, येलो कलर का, तो वो टूबर क्लोसिस की वज़े से आपके च्छाती में पानी भराता, अगर हम सेकिंड बात करें, निमोनिया, जिहां, निमोनि अगर हम ठर्ड बात करें तो वो है cancer, देखी cancer में भी तरह तरह की cancer है, जिसमें सबसे ज़्यादा chances है कि आपको इन cancer में आपके चाती में पानी भर सकता है, वो तीन cancer है, lymphoma cancer, जिसको हम guilty का cancer भोलते हैं, lung cancer and breast cancer, तो ये तीन cancer है, इन तीनों cancer की कार्यम भी आपके चाती में पान पानी हो, उससे भी आपके चाती में पानी भर सकता है, means की सबसे बड़ा अगर हम दिल से समन्दित बीमारी हो बात करें, तो वो है blockage, अगर आपको blockage है, तो आपको चाती में पानी भर सकता है, इस बात का भी आप ध्यान रखिए, अगर हम fifth बात करें, kidney failure, जिहां, अगर आपको kidney से समन्दित, कोई भी बीमारी हो, उस case में भी आपके चाती में पानी भर सकता है, अगर हम sixth बात करें, ascites fluid, जिहां, ये एक बीमारी है, जिसमें आपके liver खराब होने से ये बीमारी आपको होती है, अगर आपको liver से समन्दित कोई भी problem होया, उस case में भी आपको चा चाती में पानी भर सकता है, अगर हम seventh बात करें, accident, जिहां, अगर आपको चोट लग जाए, अगर साइड में चोट लग जाए, आपके tissue cells फट जाए, उस case में भी आपके चाती में पानी भर सकता है, और ये एक serious condition हो सकती है, तो इसका illage भी आपको immediate करवाना चाहिए, अगर हम eighth बात करें, वो है tumor, जिहां, चाती के अंदरोनी हिस्से में tumor होना, इस case में भी आपको चाती में पानी भर सकता है, तो मैंने ये आपको 8 कारण मता है, इसमें है tuberculosis, pneumonia, cancer, heart failure, kidney failure, ascitis, accident, tumor, जितने मैंने आपको कारण मता है, तो ये कुछ बड़े कारण थे, और भी कारण हो सकते हैं, लेकिन ये कुछ बड़े कारण थे, जो मैंने आपको इस video में बताया, अगर आप कुछ भी इन कारणों के बारे में पूछना चाते हैं, तो आप मुझे comment कर सकते हैं, या फिर आप मेरे facebook page पर जाकर मुझसे बात कर सकते हैं, facebook page का link मैंने इस video की description में दे रखा है, तो बस फिलालाज की इस video में इतना है, अगर आपको एग video पसंद आई हो, तो इस video को जरूर से जरूर लाइक करें, हमारे channel को जरूर सस्क्राइब करें, और इस video को share करें, thank you so much.